तेलंगाना एक सपना था और नौ साल के लिए टीआरएस ने इस सपने को कुचलने का काम किया। टीआरएस पार्टी ने अपना नाम बदल दिया, नया नाम लाए हैं बीआरएस, बीजेपी रिश्तेदार समिति। भ्रष्टाचार में आपके चीफ मिनिस्टर ने कोई कमी नहीं छोड़ी। टीआरएस और आपके चीफ मिनिस्टर ने बीजेपी की बी टीम का काम किया, क्योंकि नरेंद्र मोदी के हाथ में आपके चीफ मिनिस्टर का रिमोट कंट्रोल है। कांग्रेस पार्टी ने पहले वरंगल में रायतु डिक्लेरेशन किया, हैदराबाद में यूथ डिक्लेरेशन किया और आज एक आपके लिए एक ऐतिहासिक कदम उठा रहे हैं। चार हजार रुपए हर महीने सीनियर सिटीजन्स, विधवाओं के लिए पेंशन। दूसरी बात, जो।
नमस्कार, Jan Samvad में आपका स्वागत है दोस्तों। आज दिन भर की जो फटाफट breaking newss निकल के आ रही है, पहली बड़ी खबर में निकल के आई है, मध्य प्रदेश में गृहमंत्री अमित शाह के दौरे के बीच बीजेपी को लगा तगड़ा झटका। बीजेपी की कद्दावर नेता समेत सैकड़ों समर्थक हुए कांग्रेस पार्टी में शामिल। कमलनाथ ने कर दिया खेल, अमित शाह के छूटे पसीने। दूसरी खबर में आपको बताएँगे, बृजभूषण को लेकर अकेले ही मिलवाता था विनोद तोमर। पहलवानों से यौन पीड़न में बृजभूषण की मदद कर रहे थे विनोद तोमर। चार्जशीट में बुरे फंसे विनोद तोमर और बृजभूषण। तीसरी खबर में बताएँगे, दिल्ली में उत्तराखंड पे कांग्रेस का महामंथन। खड़गे और राहुल गांधी ने कई नेताओं के साथ की बैठक। महाराष्ट्र उत्तराखंड के लिए बनाई रणनीति। चौथी खबर में बताएँगे, आलोक डिस्टर्ब करता है तो इसका खेल कर दें खत्म। एसडीएम ज्योति के साथ चैट में मनीष का खतरनाक मंसूबा हुआ है सामने। पांचवी खबर में बताएँगे, लोकसभा चुनाव से पहले बंगाल पंचायत चुनाव में तृणमूल कांग्रेस ने मारी बाजी, कांग्रेस की भी रहा बल्ला बल्ले, बीजेपी काफी रही पीछे, लग गया तगड़ा झटका। बताएँगे इनके बारे में और इन सब के बीच बड़ी खबर बताएँगे कैसे इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में छात्र की मौत के बाद हुआ हिंसक बवाल, सरकार के खिलाफ जमकर लगे नारेबाजी, ये भी हम आपको बताएँगे। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा निवेदन, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पल पल के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, दरअसल पहली बड़ी खबर निकल के आई है, गृहमंत्री अमित शाह के दौरे के बीच बीजेपी को मध्य प्रदेश में लगा 440 वोल्ट का झटका। मध्य प्रदेश में विधायक संजय पाठक के बेहद करीबी कद्दावर बीजेपी के नेता ने छोड़ी पार्टी, कांग्रेस कमलनाथ के नेतृत्व से प्रभावित होकर सैकड़ों समर्थकों ने शामिल हुए कांग्रेस पार्टी में। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें, बड़ी खबर निकल के आई है जहां मध्य प्रदेश में आगामी चुनाव के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी की खस्ता हालत देखकर बीजेपी के नेता लगातार भाजपा से इस्तीफा दे कांग्रेस को अपना दामन थाम रहे हैं। इसी बीच गृहमंत्री अमित शाह का दौरा था। अमित शाह अंदरूनी सर्वे के बाद अचानक मध्य प्रदेश पहुंचे थे, लेकिन इस अंदरूनी सर्वे के बाद जहां अमित शाह मध्य प्रदेश में डैमेज कंट्रोल के लिए पहुंच रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये ठीक साबित होता नहीं दिख रहा है। मध्य प्रदेश में कटनी जिले में भाजपा को तगड़ा झटका लगा। विजय राघवगढ़ विधानसभा में भाजपा विधायक सत्येंद्र पाठक के बेहद अत्यंत करीबी और कद्दावर बीजेपी नेता पप्पू संदीप वाजपेयी ने कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया है। उन्होंने भोपाल में पूर्व सीएम कमलनाथ के हाथों कांग्रेस की सदस्यता ली है। खबर निकल के आज आ रही है कि उनके सैकड़ों समर्थक भी जो है वो कमल, कमलनाथ के नेतृत्व में प्रभावित होकर कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। सीधे तौर पर कांग्रेस ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी और कहा, मध्य प्रदेश बचाओ के महाअभियान में सभी का आत्मीय स्वागत है। जय कांग्रेस, विजय कांग्रेस। ट्वीट करके उन्होंने लिखा है। इस बीच आपको बता दें, कांग्रेस की सदस्यता के लिए पप्पू वाजपेयी अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ करीब 50 वाहनों से सवार होकर भोपाल पहुँचे थे, जहाँ कांग्रेस नेताओं ने स्वागत करते उन्हें सदस्यता दिलाई थी। कटनी ज़िले में इससे पहले विजय विजय राघवगढ़ घड़ाने में विधानसभा में बीजेपी के पूर्व विधायक ध्रुव प्रताप सिंह बोहरदी बंद में शंकर महतो ने पार्टी छोड़कर कांग्रेस में कुछ दिन पूर्व ही शामिल हुए थे। तो लगातार दोस्तों आपको बता दें, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि अभी भी अमित शाह का दौरा था और अमित शाह के दौरे के बीच भारतीय जनता पार्टी को 440 वोल्ट का झटका लगना, ये कहीं ना कहीं न केवल अमित शाह बल्कि बीजेपी के लिए एक तरीके से करारी हार से कम नहीं है। तो अमित शाह के दौरे के बीच बीजेपी को यह झटका, आप इसे कैसे देखते हैं, अपने सुझाव देना ना भूले। अगली एक और खबर निकल के आई है, अकेले ही मिलवाते थे पहलवानों से यौन उत्पीड़न में बृजभूषण की मदद कर रहे थे विनोद तोमर, चार्जशीट में हुआ खुलासा। कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के साथ ही सहायक सचिव रहे विनोद तोमर को भी मुश्किलें पड़ सकती हैं। दिल्ली पुलिस ने महिला पहलवानों को यौन उत्पीड़न मामले में वो दो चार्जशीट दाखिल कर दी गई है, जिसमें दावा किया गया है कि विनोद तोमर ने बृजभूषण शरण सिंह की मदद की थी। चार्जशीट में कहा गया, विनोद तोमर जानबूझकर यौन उत्पीड़न में बृजभूषण शरण सिंह की मदद कर रहा था। इस केस में सह आरोपी बनाया गया है। छह महिला पहलवानों में से दो की शिकायत में विनोद तोमर भी बृजभूषण शरण सिंह के साथ सह आरोपी है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक चार्जशीट में कहा गया है कि विनोद तोमर महिला पहलवानों की बृजभूषण शरण सिंह की उसी वक्त मुलाकात करते थे, कराते थे जब वो अकेले ही हों। ऐसा तीन बार हुआ है जब तोमर ने उसी वक्त बृजभूषण से पहलवानों की मुलाकात कराई जब वो अपने ऑफिस में अकेले ही रहते थे। यही नहीं, दो मामले तो ऐसे हैं जब बृजभूषण सिंह से मिलने जा रही पहलवानों के पति और कोच को विनोद तोमर ने बाहर ही रोक दिया। फिर दोनों पहलवानों को अकेले ही भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह से मुलाकात कराई गई। ये वाक्य दिल्ली के अशोका रोड स्थित बृजभूषण शरण सिंह सांसद के आवास के हैं। यहीं पर उन्होंने अपना ऑफिस भी बना रखा था। विनोद तोमर बीते दो दशकों से कुश्ती महासंघ का हिस्सा हैं। उन पर आपराधिक साजिश रचने की धारा 506, महिला से यौन उत्पीड़न की धारा तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन ए के तहत केस दर्ज किया गया है। इस पूरे मामले में अब तक विनोद तोमर का पक्ष नहीं आ सका है, लेकिन इस पूरे मामले में विनोद तोमर और बृजभूषण की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। कांग्रेस लगातार मोदी सरकार से सवाल पूछ रही है। एक और खबर, दिल्ली में उत्तराखंड पर कांग्रेस का महामंथन, खड़गे और राहुल गांधी ने उत्तराखंड के कद्दावर नेताओं से की बातचीत, एक बार फिर से लोकसभा चुनाव की तैयारियाँ तेज। लोकसभा को लेकर हर दिन हर पार्टी और हर राज्य को अपनी कांग्रेस पार्टी हर राज्य के नेताओं को बुलाकर बातचीत कर रही है। कल आपको बता दें, उत्तराखंड कांग्रेस के टॉप लीडर्स आए हुए थे। कांग्रेस मुख्यालय में इस बैठक में कई मुद्दों पर चर्चा हुई। ये बैठक कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी के नेतृत्व में हुई। इस बैठक के दौरान आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर पार्टी की तैयारियों पर चर्चा हुई है। सूत्रों की माने तो कुछ संगठनात्मक बदलाव होने की भी संभावनाएँ जताई जा रही हैं। वहीं पार्टी हाईकमान ने बैठक में राज्य के नेताओं से कामकाज का फीडबैक लिया है। शीर्ष नेतृत्व ने आगामी चुनाव को लेकर तैयारियों को और धार देने की सलाह राज्य के पार्टी नेताओं को दे डाली है। आपको बता दें, इस बैठक में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और कांग्रेस नेता राहुल गांधी के अलावा संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल, उत्तराखंड कांग्रेस प्रदेश प्रभारी देवेंद्र यादव, प्रदेश अध्यक्ष करम मेहरा और पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के अलावा कई नेता थे शामिल। अगली एक और खबर, आलोक डिस्टर्ब करता है, इसकी कहानी खत्म कर दें। एसडीएम ज्योति के साथ चैट में मनीष का खतरनाक मंसूबा। उत्तर प्रदेश के बरेली में तैनात एसडीएम ज्योति मौर्य और उनके पति आलोक मौर्य के बीच चल रहे विवाद अब महोबा के होमगार्ड जिला कमांडेंट मनीष दुबे को फंसते दिख रहे हैं। ज्योति मौर्य के साथ एफआईआर के साथ ही मनीष दुबे पर लगे गंभीर आरोपों की जाँच पूरी हो चुकी है। इससे मनीष दोषी मिले हैं। इस जाँच के बाद मनीष दुबे पर एफआईआर के साथ ही निलंबन की सिफारिश की गई थी। आज तक के पास वो स्क्रीनशॉट जिसको देखने के बाद डीजी होमगार्ड ने इस पूरे मामले में एफआईआर की सिफारिश की है। व्हाट्सएप पर किए गए चैट में आलोक को रास्ते से हटाने की बात की गई है। एसडीएम ज्योति मौर्य के पति आलोक मौर्य ने डीजी होमगार्ड से की गई शिकायतों में हत्या की आशंका जताई थी। आपको बता दें, आलोक ने कहा था कि पत्नी ज्योति मौर्य और होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे मिलकर मेरी हत्या की प्लानिंग कर रहे हैं। इस मामले की जाँच के बाद डीजी होमगार्ड ने मनीष दुबे के खिलाफ एफआईआर की सिफारिश की है। पीसीएस अफसर ज्योति मौर्य के पति आलोक मौर्य के साथ विवादों में घिरे मनीष दुबे पर आरोप है कि वो ज्योति के पति आलोक को रास्ते से हमेशा के लिए हटाने की साजिश रच रहा था। अब फ़िलहाल शासन कभी भी मनीष दुबे के खिलाफ निलंबन की कार्रवाई कर सकता है। अगली खबर निकल के आई है लोकसभा चुनाव से पहले बंगाल बीजेपी चुनाव में तृणमूल कांग्रेस ने मारी बाजी, बीजेपी काफ़ी पीछे। पश्चिम बंगाल में सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस ने राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में ज़बरदस्त जीत हासिल की। तृणमूल की ये जीत कितनी बड़ी है, इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि बाकी सभी विपक्षी दल मिलकर भी उनके आसपास नहीं हैं। राज्य निर्वाचन आयोग या सीईसी द्वारा घोषित परिणामों के मुताबिक तृणमूल कांग्रेस ने जिला परिषद की कुल।
928 सीटों में से 880 अपने नाम की उनकी करीबी प्रतिद्वंदी भारतीय जनता पार्टी ने इकतीस सीटें जीती हैं। कांग्रेस और वाम गठबंधन ने 15 सीटें जीती और बाकी दो सीटें अन्य उम्मीदवारों ने जीती हुई हैं। तो ये सीधे तौर पर निकल के आई है। अगली एक और खबर निकल के आ रही है। तो दोस्तों, बड़ी खबर, बिग ब्रेकिंग निकल के आई है, जहां यूपी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में छात्र की मौत के बाद बवाल, हिंसक प्रदर्शन में तैनात तनाव, कई लोगों की मौत, एक की मौत। दरअसल इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र भवन के पास वाटर कूलर में पानी पीने के बाद एक छात्र की मौत विश्वविद्यालय में तनाव हो गया। विश्वविद्यालय के एक अधिकारी ने इस बात की जानकारी दी। छात्र की मौत दो दिन पहले हुई थी। बुधवार को सैकड़ों छात्रों द्वारा उत्पात मचाने, हिंसक विरोध प्रदर्शन करने, संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने और कुछ महिला शिक्षकों के साथ दुर्व्यवहार करने के बाद यहां अतिरिक्त बल तैनात कर दिए गए हैं। तो कमेंट्स माध्यम से अपने सुझाव दीजिए। जय हिंद, जय।